Hello guys, welcome back to my channel. आज का वीडियो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जो Open Book Exam मतलब OBE से रिलेटेड है। हमारे देश में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ Open Book Exam को फॉलो कर रहे हैं ड्यू टू कोविड पैंडेमिक। तो आप क्वेश्चन ये है कि Open Book Exam को कैसे देना है। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो OBE देने के बाद पेपर सबमिट करते हैं, लेकिन उनके जो पेपर है वो रिजेक्ट हो जाते हैं क्योंकि वो शायद कुछ रूल्स फॉलो नहीं करते हैं। और मैं आज आपको वो रूल्स के बारे में बताऊंगी। So watch this video till the end with me Iconic Priya. तो सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि what kinds of questions will an Open Book Exam have, मतलब Open Book Exam में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि open book exams don't test your memory, they test your ability to find and use information for problem solving and to deliver well structured and well presented arguments and solutions. तो इसका साफ मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई आगे से तैयार हुआ कोई नोट्स है तो Open Book Exam आपको वो मेमोरी टेस्ट नहीं करेंगे, करता है कि आप कितना लिख पाओगे। वो शायद इस तरह के होते हैं कि आपको एक एनालिसिस करना होगा, शायद आपका जो आंसर है उसके ऊपर आपको एक एनालिसिस करके आपको एक आंसर्स लिखना होगा। तो जैसे हम लोग ट्रेडिशनल एग्जाम्स पहले से देते आ रहे हैं उस टाइप के क्वेश्चंस Open Book Exam में नहीं आएंगे। तो नीचे देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि open book exam questions usually require you to apply knowledge, मतलब यहाँ पे आपको आपका जो नॉलेज है उसका इस्तेमाल करना है, आपका अपना आपका जो मेमोरी है उसका इस्तेमाल नहीं करना है। आपको जो भी आंसर्स लिखना है, आप आपका जो स्टोरी है या आपका जो नोट्स है उसको पढ़ने के बाद एक उसमें से कुछ नॉलेज आपको शेयर करना होगा, आपका जो क्वेश्चन है। तो मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल दे रही हूँ। सपोज़ एक स्टोरी है, आपने तो सुना ही है वो ग्रेप्स और सावर, मतलब वो जो एक स्टोरी है ना फॉक्स और ग्रेप्स का, तो शायद आपको वो स्टोरी आपने वो पूरा पढ़ लिया है, आपको सब याद है लाइन बाय लाइन। तो आपको क्या करना है, आपको वो स्टोरी नहीं लिखना है, आपको उस स्टोरी से आप, आपको क्या मोरल पॉइंट मिलती है आपको वो लिखना है। और Open Book Exam में आपको इस तरह से ही लिखना है आंसर्स। सो आई होप आपको Open Book Exam में किस टाइप के, आई I mean mean, किस तरीके से आंसर्स को लिखना है वो आपको समझ में आ गया है। अब हम बात करेंगे Open Book Exam के जो कुछ रूल्स है उसके बारे में। तो सबसे पहले आपका रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, और ओटीपी दोनों में ही आएगा, ईमेल पे भी आएगा और आपका जो रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर है उस पे भी आएगा।
तो आपको उस पासवर्ड से लॉगिन करना होगा। रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाने के बाद आपको अपना एडमिट कार्ड का डिटेल्स मिल जाएंगे। Please verify your admit card details carefully. तो अब हम बात करेंगे आप जिस पेपर पे आंसर लिखोगे उस पेपर के बारे में, उस पेपर को आपको कैसे प्रेजेंट करना है उसके बारे में। पहले आपको ए फोर साइज का एक पेपर लेना होगा। फर्स्ट पेज पे आपको कुछ इस तरह से लिखना होगा। लेफ्ट साइड पे आपका नाम और सिग्नेचर, राइट साइड पे पेज नंबर। उसके बाद आपको मेंशन करना होगा कि आप इनमें से कौन सा हो, मतलब SOL से हो या Regular स्टूडेंट हो, NCWEB कौन सा हो, आपको वो मेंशन करना होगा और आपका रोल नंबर। उसके बाद आपको अपना जो एग्ज़ाम रोल नंबर है वो मेंशन करना होगा। उसके बाद यूनिक पेपर कोड, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हर पेज पे आपको आपका यूपीसी मतलब यूनिक पेपर कोड मेंशन करना होगा। फिर आपको एग्ज़ाम डेट देना होगा। उसके बाद नेम ऑफ प्रोग्राम, मतलब आप बीकॉम ऑनर्स से हो या बीए ऑनर्स, बीएससी ऑनर्स कहाँ से हो वो आपको लिखना होगा। उसके बाद लिखना होगा पेपर नेम, अ, मतलब यहाँ पे आपको अपना जो सब्जेक्ट है मेन सब्जेक्ट उसका नाम लिखना होगा। अगर आपका सब्जेक्ट है इंग्लिश तो इंग्लिश लिख सकते हो, या बिजनेस स्टैटिस्टिक जो भी है आपका सब्जेक्ट वो आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। इसके बाद आप अपना आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे। तो ये है फर्स्ट पेज का प्रेजेंटेशन। अब आते हैं सेकंड पेज पर। लेफ्ट साइड में आपको अपना नाम और सिग्नेचर लिखना होगा। राइट साइड में पेज नंबर, ये सेकंड पेज है तो जीरो टू ऐसे आपको लिखना होगा। फिर एग्जाम रोल नंबर और यूनिक पेपर कोड आपको मेंशन करना होगा। आप जितना पेजेस पे आंसर्स लिखोगे आपको हर पेज पे ये सेकंड पेज वाला जो स्टेप है ये फॉलो करना होगा। पहला आंसर ख़त्म हो जाने के बाद जब आप सेकंड क्वेश्चन का आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे तब आपको ये जो पूरा स्टेप है फर्स्ट से फिर से आपको ये स्टेप फॉलो करना होगा। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अगर चार क्वेश्चंस आते हैं आपके तो पेपर की कैपेसिटी होती है सात एम बी की। सात एम बी में आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। और स्कैनिंग के लिए आपको कोई स्कैनिंग ऐप डाउनलोड करना होगा, जैसे कि एडोब नाम की एक ऐप है, स्कैनिंग ऐप है, तो इसे भी आप अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा अगर कोई Regular स्टूडेंट है तो आपको ये फॉलो करना होगा। If you want to send answer sheets through email, so must write the following points. मतलब अगर आप ईमेल के थ्रू से, ईमेल के माध्यम से अगर आप अपना answer sheet सबमिट कर रहे हो तो आपको ये जो फॉलोइंग पॉइंट्स है, अगर आप Regular स्टूडेंट हो तो आपको ये फॉलोइंग पॉइंट्स आपको ज़रूर लिखना होगा। तो आपको लिखना होगा आपका roll number, unique paper code, date of examination and subject of email. आपका सब्जेक्ट लाइन होगी आपका roll number, unique paper code and date of examination. और जो answer sheet है उसे आप ईमेल के साथ अटैच कर देंगे।
अब आते हैं ईमेल की बॉडी पे। आप आप अगर Regular स्टूडेंट हो तो आपका जो ईमेल है, ईमेल के बॉडी में आपको क्या क्या मेंशन करना होगा, वो है number one is students name, मतलब आपका नाम यहाँ पे आपको लिखना होगा। और हाँ, आपको ऐसे ही लिखना होगा स्टूडेंट्स नेम कोलन, उसके बाद आपको अपना नाम मेंशन करना होगा, उसके बाद एग्जामिनेशन रोल नंबर, उसके बाद name of programme, unique paper code, sorry मैंने यहाँ पे प्रॉपर लिखा है, ये पेपर होगा, unique paper code, title of the paper, name of the college, semester और ईयर। अगर आप ईयर से हो तो आपका कौन सा ईयर है वो आपको मेंशन करना होगा। अगर आप सेमेस्टर से हो तो आपका कौन सा सेमेस्टर चल रहा है वो भी आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। इसके बाद डेट ऑफ एग्जामिनेशन। तो अगर आप Regular स्टूडेंट हो तो आपको पेपर प्रेजेंटेशन जो मैंने थोड़ी देर पहले बताई थी और ये जो ईमेल प्रेजेंटेशन है, आपको ये दोनों ही फॉलो करने के बाद अपना answer sheet सबमिट करना होगा। So I hope open book exam में आपको कैसे पेपर प्रेजेंट करना है और ईमेल प्रेजेंट करना है वो आपको समझ में आ गया है। अगर आप अपने पेपर को सही तरीके से प्रेजेंट नहीं करेंगे तो आपका पेपर रिजेक्ट भी हो सकती है। सो प्लीज़ बी केयरफुल। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। सी यू सुन।